किया आप भी अपने WhatsApp के call को record करना चाहते हैं जैसे कि आप अपने normal call को record करते हैं तो आज की वीडियो में हम यही topic को cover करने वाले हैं आप लोगों को बताएंगे कि आप किस तरह काफी easily अपने WhatsApp के call को normal call की तरह record कर सकते हैं तो वीडियो को सुरू से इन तक जरूर देखेगा चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले वीडियो कर दिजेगा आप लोगों को सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जारेगा तो यहां से फिर आप लोगो क्लिक करने के बाद यहां से आप लोगो चले जाना है सेटिंग में जैसे आप सेटिंग करते तो यहां पे आप लोगो एक्स्ट्रा ओप्चन मिल जाता है सिक्यर्टी में पिन लॉक या फिर फिंगर लॉक का जिससे कि क्या हुआ कि अगर आप अपने वाट्सेट कॉल को रिकॉर्ट करते हैं तो आपका कोई तीसरा परसंट फोन लेता है तो आपका रिकॉर्डिंग नहीं सुन पाएगा यहां पे लॉक हो जाएगा एन आप लोग के साथ आप लोग साथ फिंगर प्रिंट भी यहां लगा सकते हैं है इसके अलाव आप लोग को और यहां से वॉइस कॉल को स्टीक करने चले को लेक है यहां इसके ब estimates को और बेंड करने का चाहींगा वहाई देखे जैसे कि यहां से मैं अपने फ्रेंड को कॉल लगाता हूं तो कॉल लगाते ही आप लोग को उपर से नोटिफिकेशन में सो हो जाता है कि यह कॉल रिकॉर्ड हो रहा है यहां पर रिकॉर्डिंग ओन गॉइंग कॉल यहां पर लिग देता है और देखे यहां से कॉल ल सुन सकते देखिए इसके बाद लोग Profway को concert में आ Ones अप्लिकेशन में आने के बाद यहां पे आप लोग का एक फाइल मना देता है जैसे कि मैं अपने फ्रेंट्स यहां कुंदन से बात किया हूँ तो इसका एक यहां पे फाइल बना दिया है लेखे इसके लिए आप लोग अपने प्लेएस्टोर को उपने करना और प्लेएस्टोर पे आने के बाद यहां सर्च करना है अप कॉल रिकॉडर यह सर्च करते यह अपलिकेशन आप लोगो फ़र्स नंबर पर मिल जागा आप लोगो मैं यह उपन करके भी दिखा दे रहा तो फ्रेंड्स आप लोग इस तरह काफी इस लिए अपने वाट्सेप के कॉल को नॉर्मल कॉल की तरह रिकॉर्ड कर सकते हैं तो हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं वीडियो में